हेलो बच्चों, आज आप लोगों को कोशिका के बारे में जानना है, सेल के बारे में जानना है। What do mean by cell, कोशिका किसे कहते हैं? तो देखिए, कोशिका जीवन की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई है या कोशिका जीवों की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई है। कोशिका बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है बेटा, यहाँ से कहीं ना कहीं कंपटीशन में कई बार क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो बिल्कुल आसान ट्रिक के साथ आप लोग समझने की कोशिश करें। देखिए, कोशिका की खोज किस वैज्ञानिक ने किया था? तो कोशिका की खोज सबसे पहले रॉबर्ट हुक नामक वैज्ञानिक ने 1665 ईस्वी में किया था। 1665 ईस्वी में रॉबर्ट हुक नामक वैज्ञानिक ने मृत कोशिका पे किया था। बच्चों को ये मीनिंग समझ में नहीं आती कि सर मृत कोशिका का मतलब क्या होता है, तो ध्यान से देखिए बेटा, इस तरीके की एक बॉटल होती है, मीन्स एक बोतल होती है, और इस बोतल में ढक्कन नहीं लगा होता, बल्कि इस बोतल में एक कार्क लगा होता है। कार्क का मीनिंग होता है लकड़ी, एक लकड़ी लगी होती है। तो ध्यान से देखिए, जो ये कार्क है, कहीं ना ये कार्क जो है बेटा, इसमें जो है जीवित कोशिकाएं नहीं हैं, अर्थात मृत कोशिकाएं जो कोशिका भित्ति होती है वह उपस्थित होती है। तो कहने का मतलब रॉबर्ट हुक नामक वैज्ञानिक ने 1665 ईस्वी में कोशिका की खोज किया, लेकिन मृत कोशिका पे खोज किया था। कई बार यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया कि रॉबर्ट हुक नामक वैज्ञानिक ने मृत कोशिका पे तो खोज किया, लेकिन किस पर किया था? तो उन्होंने कार्क पर किया था। तो कार्क का मीनिंग मैंने आप लोगों को बताया कि लकड़ी का एक छोटा सा टुकड़ा होता है जो बोतल पे लगा होता है। तो कहीं ना कहीं रॉबर्ट हुक नामक वैज्ञानिक ने इस बोतल को देखा और उसमें एक मीन्स कार्क लगा हुआ था। इस कार्क को जो है काट करके सूक्ष्मदर्शी नामक यंत्र से देखा, तो जब सूक्ष्मदर्शी नामक यंत्र से देखा तो उनको कुछ इस तरीके की संरचना दिखाई पड़ी। कुल मिलाकर के मधुमक्खी के छत्ते के जैसी उनको क्या दिखाई पड़ी? संरचना दिखाई पड़ी। तो उन्होंने इसको क्या नाम दे दिया? कोशिका नाम दे दिया, अर्थात सेल नाम दिया। तो ध्यान से देखिएगा, इस तरीके की संरचना उनको दिखाई पड़ी और उन्होंने इसको क्या नाम दे दिया? कोशिका नाम दे दिया। उसके बाद में बात आती कि एंटोनी वान लीवेनहॉक। तो एंटोनी वान लीवेनहॉक नामक वैज्ञानिक ने जीवित कोशिका पे खोज किया। किस पे किया बेटा? जीवित कोशिका पे खोज किया। इन्होंने सबसे पहले जीवाणु पे खोज किया। किस पर खोज किया? जीवाणु पर। तो क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता कि एंटोनी वान लीवेनहॉक नामक वैज्ञानिक ने जीवित कोशिका में सबसे पहले किस पे डिस्कवरी किया था? तो एंटोनी वान लीवेनहॉक नामक वैज्ञानिक ने सबसे पहले बैक्टीरिया अर्थात जीवाणु पे खोज किया था। और एक क्वेश्चन यहाँ से और पूछा जाता है कि एंटो जीवाणु की खोज किसने किया? तो जीवाणु की खोज एंटोनी वान लीवेनहॉक नामक वैज्ञानिक ने तो किया था, लेकिन कोशिका की खोज पर अगर बात आई तो सबसे पहले कोशिका पर इन्होंने जीवाणु पे कोशिका को देखा। उसके बाद में बात आती माइकोप्लाज्मा। इन्होंने कहीं ना कहीं एंटोनी वान लीवेनहॉक नामक वैज्ञानिक ने फिर माइकोप्लाज्मा में सर्च किया और माइकोप्लाज्मा में इन्होंने कोशिका की खोज की। फिर इन्होंने शुक्राणु यानी कि जीवित कोशिकाओं में जीवाणु, माइकोप्लाज्मा और शुक्राणु पे इन्होंने खोज की। तो यहाँ से कंपटीशन में कई बार क्वेश्चन पूछे गए हैं कि एंटोनी वान लीवेनहॉक नामक वैज्ञानिक ने जीवित कोशिकाओं में खोज की, तो सबसे पहले जीवाणु, फिर दूसरे नंबर पे माइकोप्लाज्मा, फिर हमारा आता है क्या? शुक्राणु। ध्यान से देखिए कि जीवाणु की खोज किस नाम, किसने, किस वैज्ञानिक ने किया था? तो जीवाणु की खोज जो है एंटोनी वान लीवेनहॉक नामक वैज्ञानिक ने किया था। यहाँ से क्वेश्चन एक और पूछा जाता है कि माइकोप्लाज्मा की खोज किस वैज्ञानिक ने किया था? तो माइकोप्लाज्मा की खोज, देखिए माइकोप्लाज्मा की खोज रोडाक्स, नोकार्ड और रॉक्स नामक वैज्ञानिक ने किया था। मीन्स नोकार्ड रॉक्स नामक वैज्ञानिक ने, इन्होंने पशुओं में अध्ययन किया तो पशु में जो है प्लूरोनिमोनिया नामक जो है एक मैटर इनको, एक बीमारी दिखी, एक रोग दिखा, तो उन्होंने इसको पीपीएलओ नाम दिया। पीपीएलओ का मीनिंग क्या होता है? तो पी का मतलब होता है प्लूरो, और फिर पी का मतलब होता है पी निमोनिया, और एल का मतलब होता है लाइक, और ओ का मतलब होता है ऑर्गेनिज्म। तो कहीं ना कहीं यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। शुक्राणु की बात करें तो यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि शुक्राणु क्या है। तो भैया शुक्राणु मेल का युग्मक है, अर्थात किसी कोई पुरुष है, उस पुरुष का युग्मक क्या होता है? तो उस पुरुष के गैमिट का नाम होता है शुक्राणु, जो संतान उत्पन्न करने में सक्षम होता है। तो ध्यान से देखिएगा। अब सवाल आता है कि संसार में सबसे बड़ी कोशिका का क्या नाम है। ध्यान से देखिए बेटा, संसार में सबसे बड़ी कोशिका का नाम है शुतुरमुर्ग का अंडा। कई बार ये क्वेश्चन कंपटीशन में पूछा गया, रेलवे में, बैंक में, अन्य कॉम्पिटेटिव एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन पूछा गया कि सबसे बड़ी कोशिका, संसार में सबसे बड़ी कोशिका का क्या नाम है? तो सबसे बड़ी कोशिका का नाम शुतुरमुर्ग का अंडा। तो क्या क्वेश्चन यहाँ पे बना, पृथ्वी में सबसे बड़ी कोशिका का क्या नाम है? शुतुरमुर्ग का अंडा। दूसरा क्वेश्चन आता है सबसे छोटी कोशिका का क्या नाम है? तो माइकोप्लाज्मा, जो मैंने आपको अभी, अभी मैंने आप लोगों को बताया, माइकोप्लाज्मा संसार की सबसे छोटी कोशिका होती है। हालांकि ये जो माइकोप्लाज्मा है, माइकोप्लाज्मा एक ऐसा जीव है, बहुत सूक्ष्म होता है, ये जीवाणु और विषाणु के बीच की कड़ी भी मानी जाती है। ध्यान से देखिए बेटा, ये जीवाणु और विषाणु के बीच की कड़ी मानी जाती है और ये माइकोप्लाज्मा श्वसन नहीं करता है। एक क्वेश्चन यहां से और बनता है कि माइकोप्लाज्मा में श्वसन नहीं होता है, और माइकोप्लाज्मा जो होता है बेटा जी, तो कहीं ना कहीं माइकोप्लाज्मा जो होता है इसमें कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती है। अब क्वेश्चन एक और आ रहा है कि माइकोप्लाज्मा शब्द किस वैज्ञानिक ने दिया था? तो माइकोप्लाज्मा शब्द देने वाले महान वैज्ञानिक, उनका नाम है नोकौ। ध्यान दीजिए बेटा, नोकौ, इनका नाम क्या है? नोकौ। ये भी क्वेश्चन कहीं ना कहीं कंपटीशन में पूछा गया है कि माइकोप्लाज्मा सब, माइकोप्लाज्मा शब्द किसने दिया? नोकौ ने। और माइकोप्लाज्मा की सबसे पहले खोज किसने किया? तो माइकोप्लाज्मा की सबसे पहले खोज नोकार्ड रॉक्स नामक वैज्ञानिक ने किया था। ये संसार की सबसे छोटी कोशिका है। अब हम बात करेंगे कि मानव शरीर में सबसे बड़ी कोशिका कौन सी होती है? तो मानव शरीर में सबसे बड़ी कोशिका होती है भैया अंडाणु। कौन सी कोशिका होती है? अंडाणु। अर्थात मानव शरीर में सबसे बड़ी कोशिका जो होती है अंडाणु होती है। अर्थात ये फीमेल, फीमेल जो है, फीमेल का क्या होता है बेटा? ये गैमिट होता है। गैमिट का मतलब क्या होता है? युग्मक। तो फीमेल के गैमिट का क्या नाम है? तो फीमेल के गैमिट का नाम है भैया, फीमेल के गैमिट का नाम क्या है? अंडाणु। ये मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका है, ये सबसे बड़ी कोशिका है। और मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिका का क्या नाम है? तो मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिका का नाम है बेटा शुक्राणु, जिसको हम स्पर्म कहते हैं। उसके बाद क्वेश्चन आता है कि सबसे लंबी कोशिका कौन सी है? तो सबसे लंबी कोशिका है हमारा कौन सा? न्यूरॉन। न्यूरॉन जो होती है बेटा सबसे लंबी कोशिका होती है, अर्थात तंत्रिका तंत्र। तंत्रिका तंत्र जो है ये सबसे लंबी कोशिका। तो प्लीज़ बच्चों कोशिका में मैंने आप लोगों को बताया, हाँ ध्यान से देखिए, कोशिका का अध्ययन, कोशिका का अध्ययन हम किसमें करते हैं, तो कोशिका के अध्ययन को हम साइटोलॉजी कहते हैं। आइए फिर से देख लेते हैं। कोशिका, कोशिका जीवों की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई है और कोशिका की खोज जो है सबसे पहले रॉबर्ट हुक नामक वैज्ञानिक ने मृत कोशिका पर खोज किया। एक बॉटल थी, उस बोतल में, दैट मीन्स उस बोतल में क्या है, एक कार्क लकड़ी का एक टुकड़ा लगा हुआ था, जिस वो बिल्कुल क्या है, उसमें कोशिका द्रव्य नहीं, जैसे कि मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, ये मान लीजिए क्या है, ये मृत कोशिका है। इस मृत कोशिका में ये जो आपको दिख रहा है कहीं ना कहीं, ये जो संरचना आपको दिख रही है ये कोशिका भित्ति है, लेकिन इसके अंदर जो मैटर है दैट मीन्स प्लाज्मा मेम्ब्रेन में कहीं ना कहीं जीव द्रव्य नहीं पाया गया, नहीं इसमें जीव द्रव्य नहीं है। तो कहीं ना कहीं जब वैज्ञानिक रॉबर्ट हुक ने इसकी डिस्कवरी किया, देखा, तो मृत कोशिका, जैसे, जैसे मैं बात करना चाहूँगा आप लोगों से, जैसे चेयर है, कुर्सी है, तो कुर्सी कहीं ना कहीं क्या है, एक मृत, दैट मीन्स उसमें जीव द्रव्य नहीं है, लेकिन कोशिका भित्ति प्रेजेंस है। और Robert Hooke that means Antony van Leeuwenhoek नामक वैज्ञानिक ने जीवित कोशिका पे, जीवाणु पे, माइकोप्लाज्मा पे और शुक्राणु पे खोज किया था। तो कहने का मतलब सबसे बड़ी कोशिका शुतुरमुर्ग का अंडा, सबसे छोटी कोशिका माइकोप्लाज्मा, और मानव में सबसे बड़ी कोशिका अंडाणु, मानव में सबसे छोटी कोशिका शुक्राणु और सबसे लंबी कोशिका तंत्रिका तंत्र कोशिका। तो आई होप आप लोगों को समझ में आ गया हो, होगा बेटा। कहीं ना कहीं यहाँ से क्वेश्चन कंपटीशन में पूछा जाता है, तो प्लीज़ बच्चों बस आज इतना ही।